अस्सलामुअलैकुम। आज हम खिचड़ा बनाने जा रहे हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बहुत अच्छी लगती है और हमें भी बहुत पसंद है। तो इसके लिए हमने ये मस्टर्ड ऑयल ले लिया है 200 सौ एम एल और ये हमने प्याज ली है, दो बड़े साइज़ की प्याज ले ली स्लाइस में, दो तेज़ पत्ते और एक बड़ी इलायची और दालचीनी के दो टुकड़े हैं। तो ये बघार देंगे हम इसको प्याज से तेल को। और तेल हमारा जो है अच्छा तेज़ गरम था। मस्टर्ड ऑयल जो है थोड़ा सा तेज़ गरम होता है तभी उसके अंदर किसी चीज़ को डालना चाहिए, नहीं तो थोड़ी सी इसमें महक आती है। और ये हमारे पास आधा किलो गोश्त है, यानी हाफ़ के जी। ये धनिया पाउडर फोर टीस्पून, टू टीस्पून लाल मिर्च है, थ्री टीस्पून हल्दी पाउडर और नमक टेस्ट के हिसाब से। और ये चार टीस्पून हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, चार से पाँच चम्मच, क्योंकि ये सब गोश्त में तो अभी डालेंगे, फिर उसके बाद जब ये दाल में मिलेगा मसाला तभी खिचड़ी का अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो ये हमारा प्याज अब अच्छा गुलाबी हो गया है, इससे डार्क नहीं करना हमें। और ये हमने वॉश करके रखा है मीट को, ये चिकना थोड़ा सा लिया है हमने, क्योंकि जो दाल होती है वो बहुत सारा चिकना ही सोख लेती है, तो हल्का सा चिकना ले लें। और मटन या बीफ किसी भी चीज़ में आप बना सकते हैं, तरीक़ा सेम ही रहेगा। एक दो मिनट हम इसको भून लेंगे गोश्त को ऑयल में प्याज के साथ, ताकि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। और फिर इसके बाद इसमें हम अपने बाकी के मसाले डालेंगे। पहले तो अदरक लहसुन का पेस्ट ही डालेंगे और उसके साथ हम एक दो मिनट इसको भूनेंगे। ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसमें थोड़ी सी काली मिर्च डाल के हम पीसते हैं। तो ये चार चम्मच भर करके हमने डाल दिए इसमें और थोड़ा सा इसके साथ भी चला लेंगे। तो बड़ी अच्छी सी खुशबू निकलने लगती है जब अदरक और लहसुन के साथ हम मीट को भूनते हैं। बस एक दो मिनट इसको चला लें और फिर ये हमारे जो सूखे मसाले हैं ये डाल दें। ज़्यादा मसाले इसमें कोई नहीं पड़ते, सिंपल से मसाले ही पड़ते हैं। ये धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा।
अब इसको हम थोड़ा सा इसके साथ भून लेंगे और फिर इसको हम गला लेंगे। ये ऑयल में हमारे मसाले अच्छी तरीके से भुन गए हैं और ये थोड़ा सा हमने इसमें पानी डाल दिया। पानी इतना डाल देना है कि बोटियाँ अच्छे से गल जाएं। थोड़ा सा और डाल देते हैं। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा कि बोटियाँ हल्की सी दिखाई दे रही हैं, इतना पानी हमने डाला है। और नमक मिर्च आप टेस्ट कर सकते हैं इस टाइम। और इसकी हम ढक्कन लगा के इसको एक पहले एक सीटी आ जाएगी, फिर पंद्रह से बीस मिनट तक इसको हम स्लो फ्लेम पर पकाएंगे। और ये हमारा मीट इतने में बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और अगर आपका नहीं कम गला है तो आप इसको थोड़ा और ज़्यादा भी पका सकते हैं। तो ये पंद्रह मिनट के बाद हमने फ्लेम को बंद कर दिया था और फिर उसी की स्टीम में छोड़ दिया था। तो अब हमारा ये इस तरीके का दिखाई दे रहा है, तो इसको हमने रख दिया है इसको भूनने के लिए। और ये एक टीस्पून भर करके हमने KHUSHBU ka masala इसमें डाल दिया। और ये थोड़ा सा केवड़ा एक दो टीस्पून के बराबर, अगर डालना चाहें तो डालें, अगर नहीं डालते तो कोई बात नहीं। बस ये हमारा रेडी हो गया है। तो उसी कुकर में हमने ये एक कप हमने गेहूं रात भर के लिए भिगो के रखा था। ये गेहूं हमारा जो गुरी होती है, छिला हुआ होता है ऊपर से, वो है। और इसके साथ थोड़ी सी जौ भी मिली हुई है। और एक कप है ये, एक कप चना दाल है, ये भी हमने एक दो घंटे भिगो के रख दिया था। और वो जो गुरी है वो पूरी रात भिगोया है हमने। और ये वन फोर्थ कप चावल लिए हमने धो के इसको डाल दिया इसमें, इसको नहीं भिगोया है हमने। और इसमें अब हम पानी डाल देंगे, तीन चार गिलास पानी डाल दीजिएगा जिससे अच्छे से ये गल जाए। थोड़ी सी हल्दी एक टीस्पून और थोड़ा सा नमक इसमें डाल देंगे हम, ताकि जो ये दाल वगैरह जो पके इसके अंदर फीकापन ना हो, नमक चला जाए। तो ये हमने तीन गिलास इसमें पानी डाल दिया और इसको थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं और थोड़ा सा इसमें खौल आने देते हैं। फिर उसके बाद हम इसमें ढक्कन लगाएंगे।
तो ये हमने कुकर का ढक्कन लगा दिया और अब इसको हम आधे घंटे तक ही स्लो फ्लेम पर पकाएंगे। पहले एक सीटी आ जाने देते हैं और फिर उसके बाद थर्टी मिनट तक हम स्लो फ्लेम पर इसको पकाएंगे, क्योंकि गेहूं टाइट होता है और हमने भिगो के रखा है तो ये अच्छे से गल जाएगा। तो आधे घंटे के बाद हमने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया था और इसकी फ्लेम में छोड़ के स्टीम में ही अब देखिए ये हमारी गोरी भी अच्छे से गल गई है, जो गेहूं जौ वगैरह है, और दालें तो गली गई हैं, चावल भी गल गया है, लेकिन अभी सब चीज़ें पूरी पूरी साबुत दिखाई दे रही हैं। तो ये आधा कप हमने माश की दाल ली छिलके वाली, और ये खड़ी मूंग है और ये मसूर की दाल है, हाफ कप ये भी है छिलके वाली। अगर आप चाहें तो सारी दालें बिना धुली हुई, मतलब बिना छिलके वाली डाल सकते हैं, धुली दालें जिसको बोलते हैं वो डाल सकते हैं। जैसे ये इस तरीके की, इसकी जगह पर ये डाल सकते हैं और उसकी जगह पर पीली मूंग की दाल और यहाँ पर धुली माश की दाल, लेकिन हम लोग ऐसे ही बनाते हैं और दोनों तरीके से भी अच्छा ही बनता है। अगर छिलका पहुँचता है तो पेट के लिए फ़ायदेमंद ही होता है, नुकसानदेह नहीं होता है, तो इसलिए हम लोग इसी इसी तरीके से बनाते हैं। हमारी अम्मी तो माश भी खड़े ही डालती हैं थी, अब तो नहीं है। ये थोड़ा सा इसको हम कहल लेंगे, कहल लेंगे मतलब ड्राई रोस्ट कर लेंगे, सूखा ऐसे ही भून लेंगे इसको हल्का सा, और फिर उसके बाद इसको हम धो करके पकाएंगे। पहले हमने इन दालों को बीन लिया था, यानी साफ़ कर लिया था अच्छे से कंकड़ वगैरह, और ये हमारी भुन के तैयार हो गई और इसको हमने धो लिया है सारी दालों को। तो ये हमारी दालें डेढ़ कप हैं, आधा आधा कप हमने तीनों दालें ली थी, और इसमें तीन कप पानी डाल देंगे और इसमें भी हल्दी और नमक डालेंगे ताकि इसके अंदर भी कलर भी आए और नमक भी पहुंच जाए। और कोई मसाले हम नहीं डालेंगे। तो ये तीन कप पानी डाल के इसको भी हम एक सीटी आने के बाद पंद्रह मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर रखेंगे और हमारी दालें बिल्कुल अच्छे से गल के तैयार हो जाएंगी। और हमने ये सब एक ही कुकर में बनाया है क्योंकि हमारे पास टाइम था, हमें जल्दी नहीं थी। और अगर आप चाहें तीन कुकर चढ़ाएं एक साथ और फटाफट से एक घंटे में ये सारा हमारा खिचड़ा तैयार हो जाएगा। तो थोड़ा सा इसको हम चला देते हैं और फिर इसके बाद इसका ढक्कन हम बंद कर देंगे।
कुकर में पकाने की वजह से ही खिचड़ा पकाना बहुत आसान हो जाता है। और पहले तो सब ये दालें खुले में ही गलाई जाती थी तो बड़ा मुश्किल पड़ता होगा, लेकिन अब तो बहुत आसान है बनाना। तो जो गोरी और चने की दाल और चावल हमने पहले उबाले थे उसको एक बड़े भगोने में कर लिया और अच्छे से इसकी घुटाई कर ली हमने। और अब ये हमारी दालें भी गल गई हैं, स्टीम ख़त्म हो गई है। तो ये देखिए दालें भी गल गई हैं, तो इनको भी हम उसी भगोने में शिफ्ट कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल सही है, गल भी गई हैं और नीचे से कोई लगी नहीं है। इसको भी हमने इसी भगोने में कर लिया और सारी चीज़ों को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं इसमें हम। ये हरे मिर्चें और अदरक खूब ढेर सारी काटिएगा, हरे मिर्चें कम डालें हमने, अदरक ज़्यादा है। हरे मिर्चें हमारे वहाँ थोड़ा कम खाते हैं, तो आप लोग खूब तीखा अगर खाते हैं तो अच्छे से मिर्चें डालिएगा इसमें, बहुत अच्छे लगते हैं। हम तो ऊपर से डाल के खाते हैं। तो इन सब चीज़ों को भी अच्छे से हम एक साथ घोट देंगे, मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। अभी हमने फ्लेम पर नहीं रखा है इसको। और थोड़ा सा घुटने के बाद इसमें हम जो हमने गोश्त पका के रखा था उसका ऑयल डाल देंगे इसके अंदर और उसको भी अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो इसका ऑयल डाल दिया हमने और अब इसको भी एक मिक्स दे देंगे अच्छे से। तो ये देखिए सारी चिकनाई इसके अंदर जा रही है, कुछ पता ही नहीं चलेगा कितनी हमने चिकनाई डाल दी इसके अंदर। और अब हमारा ये खिचड़ा बिल्कुल रेडी होने वाला है। तो अब इसको हम फ्लेम पर रखेंगे और थोड़ा इसमें हम पानी भी डालेंगे। तो ये हमने इसको फ्लेम पर रख दिया ताकि अब ये गर्म होने लगा नीचे से। और ये बिल्कुल, ये देखिए बिल्कुल तैयार है, गाढ़ा है थोड़ा सा, वैसे गाढ़ा ही रखा जाता है, बहुत पतला नहीं रखा जाता ये। ये आपकी अपनी चॉइस पर है कैसा पसंद करते हैं। तो एक दो मिनट इसको हम घोटने के बाद इसमें हम अपने ये गोश्त जो हमारा गला हुआ रखा हुआ है, पका हुआ, इसको डाल देंगे।
तो ये देखिए इस तरीके की थिकनेस है इसकी। अब हमने इसमें गोश्त डाल दिया ये जो हमने पका के रखा था। और उस भगोने में थोड़ा सा पानी भी डाल लेंगे ताकि जो मसाले लगे हैं वो इसके अंदर आ जाएंगे और पानी भी थोड़ा डालना है हमें। तो ये देखिए ये सारी बोटियाँ इसके अंदर अब मिक्स कर दिया हमने। तो अब इसका टेक्सचर आने लगा है जैसा हमको चाहिए। तो ये थोड़ा सा पानी हमने डाल दिया इसमें, एक गिलास पानी डाला है। और अब इसको पक जाने देंगे हम अच्छे तरीके से और फिर इसके ऊपर हम बघार लगा देंगे और हमारा खिचड़ा तैयार हो जाएगा। और नीचे से लगे ना इसलिए बीच बीच में चलाना ज़रूरी है, क्योंकि इसके अंदर गेहूं भी होता है, चावल भी होते हैं, तो नीचे से लगने लगता है। थोड़ा सा नमक कम है इसलिए नमक डाल रहे हैं, आप भी डाल सकते हैं अगर आपका कम है। नमक वगैरह तो टेस्ट करके ही आप डाल सकते हैं। तो अभी गर्म हो गया है हमारा, थोड़ा सा फदकने लगे नीचे से, अच्छे से खौल आने लगे इसमें। ढक दिया हमने इसको। अब ये देखिए नीचे से ये पकने लगा है अच्छी तरीके से, ये उछलने लगता है बहुत, तो इसको फ़ौरन ही चलाना पड़ता है और नीचे से लग भी जाएगा। ये भुना ज़ीरा, भुना धनिया और काली मिर्च का पाउडर है, एक टेबल स्पून, और थोड़ा सा हरा धनिया हम डाल देंगे इसमें। ये हमारा खिचड़ा अब तैयार हो गया है। अब इसमें से बघार लगानी है। जैसे एक टेबल स्पून धनिया ले लिया साबुत, एक टेबल स्पून ज़ीरा और एक टेबल स्पून काली मिर्च या थोड़ी सी कम उससे अगर तीखा कम खाते हैं। तीनों चीज़ों को हल्का सा रोस्ट करने के बाद इसको हम पीस लेते हैं। तो ये हमारा पाउडर तैयार हो जाता है GARAM MASALA इसमें डालने के लिए, और ऊपर से भी यही डाला जाता है। ये थोड़ा सरसों का तेल हमने गरम कर लिया है आधा कप, और एक छोटी सी प्याज इसमें हमने काट के डाल दी है। इसकी हम बघार लगाएंगे और ये थोड़ा सा इसका गोल्डन कलर हो जाएगा। तब इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी सी डाल देंगे, इससे ये ऑयल का कलर अच्छा हो जाएगा। और अगर आप ना डालना चाहें तो नहीं भी डालें।
तो अब ये देखिए हमने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च इसमें डाल दिया, सिर्फ इसलिए कि ऑयल का कलर अच्छा आ जाए। फ्लेम को ऑफ़ कर दें और ये हमने अपने भगोने में अब ये बघार लगा देंगे हम। और अब ये हमारा खिचड़ा बिल्कुल तैयार। तो है ना कितनी आसान सी रेसिपी। अगर जो लोग खिचड़ा खाते हैं तो उनको तो बहुत ही पसंद आएगी ये रेसिपी हमारी इंशाल्लाह। थोड़ा सा हरा धनिया और डालेंगे और हरा धनिया, हरा मिर्चा और ये जो भुना मसाला हमने बनाया है चाट वाला, वो इसके ऊपर ज़रूर डालें जो सर्व करने से पहले। और नींबू भी साथ में इसके ऊपर आप ज़रूर डालें, क्योंकि नींबू से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये डाइजेस्ट करने में भी आसानी होती है। थोड़े से अदरक के जुलियंस भी ऊपर से डालें। इस तरीके से गार्निश करके सर्व करिएगा और जिस किसी को भी दीजिएगा आप इसी तरीके से दीजिएगा और थोड़ा सा ऊपर से ये भुना मसाला ज़रूर छिड़किएगा, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो एक बार हमारे तरीके से इस तरीके से खिचड़े को ज़रूर बनाइए और अगर पसंद आए तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा प्लीज़। हमें बहुत अच्छा लगता है आपके फीडबैक जब आते हैं, कमेंट्स आते हैं तो हमें पढ़ते हैं उसको। तो अगर हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो एक बार लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिए हमारी रेसिपी को। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।